हेलो बच्चों, let's read this question. The question says what was Dietrich Brandis plan to check deforestation. ठीक है, क्वेश्चन पूछ रहा है कि Dietrich Brandis ने deforestation से बचने के लिए क्या प्लान किया था। तो अब अगर ध्यान से देखोगे, देखो सबसे पहले deforestation का मतलब क्या होता है, when we cut trees in a large scale, जब हम क्या करते हैं, पेड़ों को बड़े पैमाने पर काटें, है ना, तो उसको क्या कहते हैं, deforestation. तो इसको जानने से पहले हम सबसे पहले बात करते हैं की कंसेप्ट के बारे में। देखो, Dietrich Brandis was first Inspector General of Forest in India and he also formulated Indian Forest Act in 1865. देखो Dietrich Brandis जो थे वो सबसे पहले first Inspector General Forest in India थे और इसके अलावा उन्होंने Indian forest act भी फॉर्मुलेटेड किया था। कब किया था? इन 1865। ठीक है, अब बात करते हैं कि उन्होंने क्या-क्या प्लानिंग करी थी deforestation से बचने के लिए। देखो सबसे पहले पॉइंट पे अपने ध्यान देते हैं। देखो यहाँ लिखा है ना, Brandis realized that a proper system had to be introduced to manage the forest. जो Dietrich Brandis थे उनको रियलाइज जब वो आए, ठीक है, वो एक बोटेनिस्ट थे, ठीक है, उनको पता था कि जब वो आए उन्होंने देखा ना कि यहाँ पर जो फॉरेस्ट है लोग क्या कर रहे हैं, रेकलेसली कटिंग कर रहे हैं, तो उससे बचने के लिए उनको पता था कि सबसे पहला काम अगर हमें बचाना है ना, हमें अगर अपने फॉरेस्ट को प्रिजर्व करना है तो सबसे पहला काम क्या होना चाहिए, सबसे पहला काम होना चाहिए proper system होना चाहिए, है ना, एक तरह का proper system होना चाहिए ताकि हम फॉरेस्ट की आसानी से मैनेजमेंट कर सकें। And second point, he was of the opinion that the people had to be trained in the science of conservation. अब पहले के लोग ऐसे थे जो काफ़ी ज़्यादा इलिटरेट थे और उनको पता भी नहीं था कि किस तरीके से हम फॉरेस्ट को क्या कर सकते हैं, प्रिजर्व कर सकते हैं। तो इसलिए उनका मानना था कि पीपल, इस लोगों को क्या करना चाहिए, हमें ट्रेनिंग देनी चाहिए ताकि हम क्या कर सकें ईजिली, ठीक है, ईजिली क्या कर सकें, हम फॉरेस्ट को प्रिजर्व कर सकें, कंजर्व कर सकें। और ये तब कब पॉसिबल हो पाएगा, जब हम उनको उनके बारे में बताएंगे। I hope you understand it well. Best of.